C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वरा प्रस्तुत है प्रस्तुत है प्रस्तुत है पाठ संख्या 16 लेखिका रजिया सज्जाज सहीर प्रिष्ट संख्या 128 से 140 पाठ नमक लेखिका परिजय नाम रजिया सज्जाज सहीर जन्म 15 फर्वरी सन 1917 अजमेर राजिस्थान प्रमुख रचनाई जर्द गुलाब उर्दु कहानी संग्रह सम्मान सोव्यत भूमी नहरुपुरस्कार उर्दु अकादमी उत्तरप्रदेश अखिल भारतिय लेखिका संग अवोर्ड निधन 18 दिसंबर सन 1989 हमारे दृर्द संकल भी हमारी ताकत हैं हमारा लिखना ही हमें जिन्दा रखता है रजिया सज्जाद जहीर मूलतह उर्दु की कहानी लेखिका हैं उन्होंने बिये तक के शिक्षा घर पर रहकर ही प्राप्त की विवाह के बाद उन्होंने इलहबाद से उर्दु में एमे की परिक्षा उत्तिर्ण की सन 1947 में वे अजमेर से लखनव आई और वहां करामत हुसैन गल्स कॉलेज में पढ़ाने लगी सन 1965 में उनकी न्युक्ती सोवियत सूचना विभाग में हुई आधुनेक उर्दु कथा साहित्य में उनका महत्वपूर्ण स्थान है उन्होंने कहानी और उपन्यास दोनों लिखे हैं उर्दु में बाल सहित्य की रजना भी की है मौलिक सर्जन के साथ साथ उन्होंने कई अन्य भाशाओं से उर्दु में कुछ पुस्तकों के अनुवाद भी किये है रजिया जी की भाशा सहज, सरल और मुहावरेदार है उनकी कुछ कहानिया देवनागरी में भी लिप्यांतरित हो चुकी है रजिया सज्जाज जहीर की कहानियों में सामाजिक सद्भाव, धार्मिक सहिशनुता और आधुनिक संदर्भों में बदलते हुए पारिवारिक मुल्यों को उभारने का सफल प्यास मिलता है सामाजिक यथार्थ और मानविये गुणों का सहज सामंजस्य उनकी कहानियों की विशेशता है प्रिश्च संख्या 128 पाठ परिचे रजिया सज्जाद जहीर की नमक शीर्शक कहानी भारत पाक विभाजन के बाद सरहत के दोनों तरफ के विस्थापित पुनर्वासित जनों के दिलों को टटोलती एक मार्मिक कहानी है दिलों को टटोलने की इस कोशिश में अपने पर आए देश पर देश की कई प्रचले धारनाओं पर सवाल खड़े किये गए हैं विस्थापित होकर आई सिक, बीबी आज भी लाहौर को ही अपना वतन मानती हैं और सौगात के तौर पर वहां का नमक लाय जाने की फर्माइश करती हैं कस्टम अधिकारी नमक ले जाने की इजाज़त देते हुए, जिसे ले जाना गेर कानूनी है, देहली को अपना वतन बताता है इसी तरह भारतीय कस्टम अधिकारी सुनील दासकुप्ता का कहना है, मेरा वतन धाका है राष्ट राज्यों की नई सीमा रेखाएं खींची जा चुकी हैं और मजभी आधार पर लोग इन रेखाओं के इधर उधर अपनी जगहें मुकरर कर चुके हैं इसके बावजूद जमीन पर खींची गई रेखाएं उनके अंतरमन तक नहीं पहुँच पाई हैं राजनीते की अथार्थ के स्थर पर उनके वतन की पहचान बदल चुकी है किन्तु यह उनका हार्दिक यथार्थ नहीं बन पाया है एक अंचाही अप्रितिकर बाहरी बाध्यता ने उन्हें अपने अपने जन्मस्थानों से विस्थापित्तो कर दिया है पर वह उनके दिलों पर कबजा नहीं कर पाई है नमक जैसी छोटी सी चीज़ का सफर पहचान के इस हार्दिक पहलू को परत दर परत उगार देता है यहां हार्दिक पहलू जब तक सरहत के आर पार जीवित है तब तक यहां उम्मीद की जा सकती है कि राशनीतिक सरहतें एक दिन बेमानी हो जाएंगी लाहौर के कस्टम अधिकारी का यह कथन बहुत सार गर्भित है उनको यह नमक देते वक्त मेरी तरफ से कहिएगा कि लाहौर अभी तक उनका वतन है और देहली मेरा तो बाकी सब रफता रफता ठीक हो जाएगा इसे पढ़ते हुए एक सवाल हमारे मन में जरूर उट सकता है क्या धर्म मजभब के आधार पर नई सरहदों के आर पार फेंग दिये गए लोगों की वह पिड़ी जिनके दिलों में अपनी जर्म स्थली के प्रती गहरा लगाव है कि खत्म हो जाने पर रफता रफता ठीक हो जाने की उम्मीद भी खत्म हो जाएगी क्या नई पिड़ी के आने पर भी यह उम्मीद बनी रहेगी प्रस्तुत है पाठ नमक उन सिक बीबी को देखकर सफिया हैरान रह गई थी किस कदर वह उसकी मा से मिलती थी वही भारी भरकम जेस्म छोटी-छोटी चमकदार आखें जिन में नेकी, मुहबबत और रहम दिली की रोशनी जगमगाया करती थी चेहरा जैसे कोई खुली हुई किताब वैसा ही सफेद बारिक मलमल का दुपट्टा जैसा उसकी अम्मा मुहर्रम में ओड़ा करती थी जब सफिया ने कई बार उनकी तरफ मुहबबत से देखा तो उन्होंने भी उसके बारे में घर की बहु से पूछा उन्हें बताया गया कि ये मुसल्मान है कल ही सुबह लाहौर जा रही हैं अपने भाईयों से मिलने जिने उन्होंने कई साल से नहीं देखा लाहौर का नाम सुनकर वे उठकर सफिया के पास आ बैठी और उसे बताने लगी कि उनका लाहौर कितना प्यारा शहर है वहां के लोग कैसे खुबसूरत होते हैं उम्दा खाने और नफीस कपड़ों के शौकीन सैड सपाटे के रसिया जिन्दा दिली की तस्वीर कीर्तन होता रहा वे आहिस्ता आहिस्ता बाते करती रहें सफिया ने दो एक बार बीच में पूछा भी माता जी आपको तो यहां आये बहुत साल हो गए होंगे हाँ बेटी जब हिंदुस्तान बना था तभी आये थे वैसे तो अब यहां भी हमारी कोठी बन गई है बिजनस है सब ठीक ही है पर लाहौर बहुत याद आता है हमारा वतन तो लाहौर ही है फिर पलकों से कुछ सितारे तूट कर दो धिया आचल में समा जाते हैं बात आगे चल पड़ती मगर घूम घूम कर फिर उसी जगह पर आ जाती साड़ा लाहौर कीरतन कोई ग्यारा बजे खत्म हुआ जब वे प्रसाद हाथ में लिए उठने लगी और साफिया के सालाम के जवाब में दुआएं देती हुई रुक्सत होने लगी तब साफिया ने धीमे से पूछा आप लाहौर से कोई सौगात मंगाना चाहें तो मुझे हुक्म दीजिए वे दर्वाजे से लगी खड़ी थी हिच्खिचाकर बहुत ही आहिस्ता से बोली अगर ला सको तो थोड़ा सा लाहौरी नमक लाना पंद्रा दिन यो गुजरे की पता ही नहीं चला जिम खाना की शामे दोस्तों की मुहबबत भाईयों की खातिरदारिया उनका बस ना चलता था की बिच्छिडी हुई परदेशी बहिन के लिए क्या कुछ न कर दे दोस्तों अजीजों की यह हालत की कोई कुछ लिए आ रहा है कोई कुछ प्रिष्ठ संख्या 131 कहां रखें कैसे पैक करें क्यों कर ले जाएं एक समस्या थी सबसे बड़ी समस्या थी बादामी कागज की एक पुडिया की जिसमें कोई सेर भर लाहोरी नमक था सफिया का भाई एक बहुत बड़ा पुलिस अफसर था उसने सोचा कि वे ठीक राय दे सकेगा चुपके से पूछने लगी क्यों भाईया नमक ले जा सकते हैं वे हैरान होकर बोला नमक नमक तो नहीं ले जा सकते गेर कानूनी है और और नमक का आप क्या करेंगे आप लोगों के हिस्से में तो हमसे बहुत ज्यादा नमक आया है वे जुझला गई मैं हिस्से बखरे की बात नहीं कर रही हूँ आया होगा मुझे तो लाहौर का नमक चाहिए मेरी माने यही मंगवाया है भाई की समझ में कुछ नहीं आया मा का क्यों जिक्र था वे तो बटवारे से पहले ही मर चुकी थी जरा नर्मी से समझाने के अंदाज में बोला देखिए बाजी आपको कस्चम से गुजरना है और अगर एक भी चीज ऐसी वैसी निकल आई तो आपके समान के चिंदी चिंदी बिखेर देंगे कस्चम वाले कानून जो वो बिगड़ कर बोली निकल आने का क्या मतलब मैं क्या चोरी से ले जाऊंगी छिपा के ले जाऊंगी मैं तो दिखा के जता के ले जाऊंगी प्रिष्ट संख्या 132 भै यह तो आप बहुत ही गलत बात करेंगी कानून अरे फिर वही कानून कानून कहे जाते हो क्या सब कानून हुकूमत के ही होते हैं कुछ मुहबबत, मुराववत, आदमियत, इंसानियत के नहीं होते आखिर कस्चम वाले भी इंसान होते हैं कोई मशीन तो नहीं होते हाँ वे मशीन तो नहीं होते पर मैं आपको यकीन दिलाता हूँ वे शायर भी नहीं होते उनको तो अपनी ड्यूटी करनी होती है अरे बाबा तो मैं कब कह रही हूँ कि वे ड्यूटी ना करें एक तोफा है वे भी चंद पैसों का शौक से देख लें कोई सोना चांदी नहीं स्मगल की हुई चीज नहीं ब्लैक मार्केट का माल नहीं अब आप से कौन बहस करें आप अधीब ठहरीं और सभी अधीबों का दिमाग थोड़ा सा जरूर ही घूमा हुआ होता है वैसे मैं आपको बताए देता हूँ कि आप ले नहीं जा पाएंगी और बदनामी मुफ्त में हम सब की भी होगी आखिर आप कस्चम वालों को कितना जानती हैं उसने गुस्चे से जवाब दिया कस्चम वालों को जाने या न जाने पर हम इनसानों को थोड़ा सा जरूर जानते हैं और रही दिमाग की बात सो अगर सभी लोगों का दिमाग हम अधीबों की तरह घूमा हुआ होता तो ये दुनिया कुछ बेहतर ही जगह हो जाती भाईया प्रिष्ट संख्या 133 मारे गुस्से के उसकी आँखों से आँसु बहने लगे उसका भाई सिर हिला कर चुप हो गया अगले रोज दो बजे दिन को उसे रवाना होना था सुबह के लिए बहुत व्यस्त कारेकरम बन चुका था इसलिए उसे सारी पैकिंग राथ ही को करनी थी कमरी का दर्वाजा अंदर से बंद करके वह समान बांधने लगी इधर उधर फैली हुई चीजें धीरे धीरे सिमट कर सूट केस और विस्तर बंद में चली गई सिर्फ दो चीजे रह गई एक तो वह छोटी सी टोकरी जिसमें कीनू थे एक दोस्त का तोफा संत्रे और माल्टे को मिला कर पैदा किया गया फल माल्टे की तरह रंगीन और मीठा संत्रे की तरह नाजुक और दूसरी थी वह नमक की पुडिया अब तक सफिया का गुस्सा उतर चुका था भावना के स्थान पर बुद्धी धीरे धीरे उस पर हावी हो रही थी नमक की पुडिया ले तो जानी है पर कैसे अच्छा अगर इसे हाथ में ले लें और कस्चम वालों के सामने सबसे पहले इसी को रख दें लेकिन अगर कस्चम वालों ने ना जाने दिया तो मजबूरी है छोड़ देंगे लेकिन फिर उस वाइदे का क्या होगा जो हमने अपनी माँ से किया था हम अपने को सयद कहते हैं फिर वाइदा करके जुटलाने की क्या मायने जान दे कर भी वाइदा पूरा करना होगा मगर कैसे अच्छा अगर इसे कीनियों की टोकरी में सबसे नीजे रख लिया जाए तो इतने कीनियों के धेर में भला कौन इसे देखेगा और अगर देख लिया नहीं जी फलों की टोकरीया तो आते वक्त भी किसी की नहीं देखी जा रही थी उधर से केले, इधर से कीनियों सब ही ला रहे थे, ले जा रहे थे यही ठीक है, फिर देखा जाएगा उसने कीनू कालीन पर उलट दिये टोकरी खाली की और नमक की पुडिया उठा कर टोकरी की तह में रख दी एक बार जहांक कर उसने पुडिया को देखा और उसे ऐसा महसूस हुआ मानो उसने अपने किसी प्यारे को कब्र की गहराई में उतार दिया हो कुछ देर उकडू बैठी वह पुडिया को तक्ती रही और उन कहानियों को याद करती रही जिने वह अपने बच्पन में अम्मा से सुना करती थी जिन में शहजादा अपनी रान चीर कर हीरा चिपा लेता था और देवों, खौफनाक भूतों तथा राक्षसों के सामने से होता हुआ सरहदों से गुजर जाता था इस जमाने में ऐसी कोई तरकीब नहीं हो सकती थी वरना वो अपना दिल चीर कर उसमें ये नमक चिपा लेती उसने एक आह भरी, फिर वह कीन्यों को एक एक करके टोकरी में रखने लगी पुडिया के इधर उधर, आसपास और फिर उपर, यहां तक कि वो बिलकुल चिप गई आश्वस्त होकर उसने हाथ जाडे, सूटकेस पलंग के नीचे खिसकाया टोकरी उठाकर पलंग के सिरहने रखी, और लेटकर दोहर ओड़ ली रात को तकरीवन डेड़ बजे थे, मार्च की सुहानी हवा, खिड़की की जाली से आ रही थी बाहर, चांदनी साफ और ठंडी थी पिष्ट संख्या 134, खिड़की के करीब लगा चंपा का एक घना दरख्त, सामने की दिवार पर पत्तियों के अक्स लहका रहा था कभी किसी तरफ से किसी की दबी हुई खांसी की आहट, दूर से किसी कुत्ते के भौकने या रोने की आवाज, चौकिदार की सीटी और फिर सन्नाटा, यह पाकिस्तान था यहां उसके तीन सगे भाई थे, बेशुमार चाहने वाले दोस्त थे, बाप की कब्र थी, नन्ने नन्ने भतीजे, भतीजियां थी, जो उससे बड़ी मासूमियत से पुछते खुपी जान, आप हिंदुस्तान में क्यों रहती हैं, जहां हम लोग नहीं आ सकते उन सबके और साफिया के बीच में एक सरहत थी, और बहुत ही नोकदार लोहे की छणों का जंगला, जो कस्चम कहलाता था कल वो लाहोर से चली जाएगी, हो सकता है, साल भर बाद फिर आए, एक साल से पहले तो वै आ भी नहीं सकती थी, और ये भी हो सकता था, कि अब कभी ना सके उसकी आखें आहिस्ता आहिस्ता बंध होने लगें, फिर उसे एक सफेद दुपट्टे का दूधिया आचल लहराता दिखाई देने लगा, जिस पर यहां वहां सितारे जिल मिला रहे थे, हमें वहां से आये बहुत दिन हो गए, यहां हमारी कोठी भी है, बिजनस भी, हम य हमारा वतन तो जी लहौर ही है, फिर दिखा इकबाल का मकवरा, लहौर का किला, किले के पीछे डूपते हुए सूरज की नारंगी किरने, आसपास से फैलता उभरता अंधेरा, उस रंगीन अंधेरे में बैती हुई नरम हवा, उस हवा में रची हुई मौलसीरी के मकवरे की सीडियों पर बैठे हुए दो इनसान, सिर जुकाय, चुपचाप, उदास, जैसे दो बेजान परचाईया, तो तुम कल चली जाओगी? हाँ, अब कब आओगी? मालूब नहीं, शायद अगले साल? शायद कभी नहीं, अचानक उसकी आँखी खुल गई, शायद उ जिस पर ठंडी ओस जमनी शुरू हो गई थी, हुआ ये था कि नीद में करवट लेते हुए, उसका हाथ कीनूओं से लबालब भरी टोकरी पर जा पड़ा था, रसीले ठंडे कीनूओं जिनको देते वक्त उसकी दोस्त ने कहा था, ये हिंदुस्तान पाकिस्तान की एकता का मेवा है, सफिया फर्स क्लास के वेटिंग रूम में बैठी थी, देली तक का किराया उसके भाई ने दिया था, वो हाथ में टिकेट दबाए वेटिंग रूम के बाहर प्लैटफार्म पर टैल रहा था, वह अंदर बैठी चाय की प्याली हाथ में लिए कीनूओं की टोकरी पर निगाहें जमाए यह सोच रही थी कि आसपास इधर उधर इतनी लोग हैं, लेकिन सिर्फ वही जानती है कि टोकरी की तह में कीनूओं के नीचे नमक की पुडिया है, प्रिष्ट संख्या 135, अब उसका सामान कस्चम पर जाच के लिए बाहर निकाला जाने लगा, तो उ एकदम से उसने फैसला किया कि मुहपत का यहतोफा चोरी से नहीं जाएगा, नमक कस्चम वालों को दिखाएगी वह, उसने जल्दी से पुडिया निकाली और हैंड बैग में रख ली, जिसमें उसका पैसों का पर्स और पासपोर्ट आदी थे, जब सामान कस्चम से होकर र इंबाकद, दुबला पतला जिस्म, खिचडी बाल, आँखों पर एनक, वे कस्चम अफसर की वर्दी पहने तो थे, मगर उन पर वे कुछ जच नहीं रही थी, सफिया कुछ हिचकिचा कर बोली, मैं आप से कुछ पूछना चाहती हूँ, उन्होंने नजर भर कर उसे गौड से देखा, बोले, फरमाईए, उनकी लहजे ने सफिया की हिम्मत बढ़ा दी, आप, आप कहां के रहने वाले हैं, उन्होंने कुछ हैरान होकर उसे फिर गौड से देखा, मेरा वतन देली है, आप भी तो हमारी ही तरफ की मालूम होती हैं, अपने अजीजों से मिलने आई हो जी हां, मैं लखनव की हूँ, अपने भाईयों से मिलने आई थी, वे लोग इधर आगए हैं, आपको भी तो शायद इधर आए, जी, जब पाकिस्तान बना था, तब ही आए थे, मगर हमारा वतन तो देली ही है, सफिया ने हैंड बैग मेज पर रख दिया, और नमक की जी हीरे से अपनी तरफ सरकाना शुरू किया, जब सफिया की बात खत्म हो गई, तब उन्होंने पुडिया को दोनों हाथों से उठाया, अच्छी तरह लपेटा, और खुद सफिया के बैग में रख दिया, बैग सफिया को देते हुए बोले, मुहपत तो कस्चम से इस तर अलाम कहिएगा, और उन खातुन को ये नमक देते वक्त मेरी तरफ से कहिएगा कि लाहर अभी तक उनका वतन है और देली मेरा, तो बाकी सब रफता रफता ठीक हो जाएगा, सफिया कस्चम के जंगले से निकल कर दूसरे प्लैटफॉर्म पर आ गई, और वे वहीं खड़े प्लैटफॉर्म पर उसके बहुत से दोस्त, भाई, रिष्टेदार, हसरत भरी नजरों, बहते हुए आंसुओं, ठंडी सांसों और भीचे हुए होटों को बीच में से काटती हुई रेल सरहत की तरफ बढ़ी, अटारी में पाकिस्तानी पुलिस उत्री, हिंदुस्तानी प एक जमीन थी, एक जबान थी, एक सी सूरतें और लिबास, एक सा लबो लहजा और अंदाज थे, गलियां भी एक सी ही थी, जिन से दोनों बड़े प्यार से एक दूसरे को नवाज रहे थे, बस मुश्किल सिर्फ इतनी थी, कि भरी हुई बंदूग दोनों के हाथों में थी अमरिस सर में कस्चम वाले फर्स क्लास वालों के सामान की जाच, उनके डिब्बे के सामने ही कर रहे थे, सफिया का सारा सामान देखा जा चुका था, तो वह उन नौजवान कस्चम अफसर की ओर बढ़ी, जो बातचीत और सूरत से बंगाली लगते थे देखिए मेरे पास नमक है थोड़ा सा, फिर उसने हैंडबेग खोला और वह पुडिया उनकी तरफ बढ़ाते हुए, अटकते, जिजकते, हिचकी चाते हुए, उनको सब कुछ कह सुनाया उन्होंने सिट जुका लिया, सुनते रहे, बीच-बीच में सिर उठाते, गौर से उसे देखते, फिर सुनने लगते बात पूरी हो गई, तो उन्होंने एक बार फिर सफिया को ऊपर से नीचे तक देखा, धीरे से बोले, इधर आये जरा चलते चलते उन्होंने एक दूसरे से कहा इनके सामान का ध्यान रखेगा प्लैट फार्म के सिरे पर एक कमरा था वे उसके अंदर घुजे सफिया दाखिल होते हिचकिचाई वे मुश्करा कर बोले आईए आईए ना जेब से रुमाल निकाल कर उन्होंने कुर्सी को जाड़ा और बोले बैठिये सफिया ने पुडिया और बैग को मेज पर रख दिया बाहर की तरव जहांक कर उन्होंने एक पुलिस वाले को इशारा किया सफिया के पैर तले की जमीन खिजकने लगी अब क्या होगा दो चाए लाओ अच्छी वाली पुलिस वाला सफिया को घूरता हुआ चला गया फिर उन्होंने मेज की दरास खीची और उसके अंदर दूर तक हाथ डाल कर एक किताब निकाली किताब को सफिया के सामने रख कर उन्होंने पहला सफा खोल दिया बाइय और नजरुल इसलाम की तस्वीर थी और टाइटल वाले सफे पर अंग्रेजी के कुछ धुन्दले शब्द थे शमसुल इसलाम की तरफ से सुनील दास गुप्त को प्यार के साथ धाका 1946 तो आप क्या इस्ट बेंगाल के हैं? हाँ मेरा वतन धाका है उन्होंने बड़े फक्र से जवाब दिया तो आप यहां कब आए? जब डिविजन हुआ था तब ही आए मगर हमारा वतन धाका है मैं तो कोई 12-13 साल का था पर नजरुल और टैगोर को तो हम लोग बच्पन से पढ़ते थे जिस दिन हम रात यहां आ रहे थे उसके ठीक एक वर्ष पहले मेरे सबसे पुराने सबसे प्यारे बच्पन के दोस्त ने मुझे ये किताब दी थी उस दिन मेरी सालगिरा थी फिर हम कलकत्ता रहे, पढ़े, नौकरे भी मिल गई पर हम वतन आते जाते थे वतन? सफिया ने जरा हैरान होकर पूचा मैंने आपसे कहा ना कि मेरा वतन ढाका है उन्होंने जरा बुरा मान कर कहा हाँ हाँ ठीक है ठीक है सफिया जल्दी से बोली तो पहले तो बस इधर ही कस्चम था अब उधर भी कुछ गोल माल हो गया है उन्होंने चाय की प्याली सफिया की तरफ खिसकाई और खुद एक बड़ा सा घूंट भर कर बोले वैसे तो डाव कलकत्ता में भी होता है जैसे नमक यहां भी होता है पर हमारे आके डाव की क्या बात है हमारी जमीन, हमारे पानी का मज़ा ही कुछ और है उठते वक्त उन्होंने पुडिया सफिया के बैग में रख दी और खुद उस बैग को उठा कर आगे आगे चलने लगे सफिया ने उनके पीछे चलना शुरू किया जब सफिया अमरित सर के पुल पर चड़ रही थी तब पुल की सबसे निचली सीड़ी के पास वे सिर जुकाए चुपचाप खड़े थे सफिया सोचती जा रही थी किसका वतन कहां है वह जो कस्चम के इस तरफ है या उस तरफ प्रिश्य संख्या 137 अभ्यास पाठ के साथ प्रेश्ण एक सफिया के भाई ने नमक की पुडिया ले जाने से क्यों मना कर दिया प्रेश्ण दो नमक की पुडिया ले जाने के संबंध में सफिया के मन में क्या द्वंद्व था प्रेश्ण तीन जब सफिया अमरिसर पुल पर चड़ रही थी तो कस्टम ओफिसर निचली सीडी के पास सिर जुकाई चुपचाप क्यों खड़े थे? प्रश्ण चार लाहौर अभी तक उनका वतन है और देली मेरा या मेरा वतन ढाका है जैसे उद्गार किस सामाजिक यथार्थ का संकेत करते हैं? प्रश्ण पांच नमक ले जाने के बारे में सफिया के मन में उठे द्वंद्वों के आधार पर उसकी चारितरिक विशेशताओं को स्पष्ट कीजिए प्रश्ण छे मानचित्र पर एक लकीर खीच देने भर से जमीन और जनता बट नहीं जाती उचित तरकों वा उधारणों के जरिये इसकी पुष्टी करें प्रश्ण साथ नमक कहानी में भारत वा पाक की जनता के आरोपित भेदभावों के बीच मुहब्पत का नमकीन स्वात घुला हुआ है कैसे? प्रिष्ट संख्या 138 क्यों कहा गया? 1. क्या सब कानून हुकूमत के ही होते हैं? कुछ मुहब्बत, मुरौवत, आदमियत, इंसानियत के नहीं होते? क्यों कहा गया? भावना के स्थान पर बुद्धी धीरे धीरे उस पर हावी हो रही थी क्यों कहा गया? 3. मुहब्बत तो कस्टम से इस तरह गुजर जाती है के कानून हैरान रह जाता है क्यों कहा गया? 4. हमारी जमीन हमारे पानी का मज़ा ही कुछ और है समझाईए तो जरा 1. फिर पलकों से कुछ सितारे तूट कर दूदिया आचल में समा जाते हैं समझाईए तो जरा 2. किसका वतन कहां है? वह जो कस्टम के इस तरफ या उस तरफ पाठ के आसपास 1. नमक कहानी में हिंदुस्तान पाकिस्तान में रहने वाले लोगों की भावनाओं समवेदनाओं को उभारा गया है 2. वर्तमान संदर्ब में इन समवेदनाओं की स्थिती को तरक सहित स्पष्ट कीजिए 2. सफिया की मनस्थिती को कहानी में एक विशिष्ट संदर्ब में अलग तरह से स्पष्ट किया गया है अगर आप सफिया की जगे होते या होती तो क्या आपकी मनस्तिती भी वैसी ही होती? स्पष्ट कीजिए प्रेश्ट तीन भारत पाकिस्तान के आपसी संबंधों को सुधारने के लिए दोनों सरकारें प्रयासरत हैं व्यक्तिगत तौर पर आप इसमें क्या योगदान दे सकते हैं? या क्या योगदान दे सकती हैं? प्रेश्ट चार लेखिका ने विभाजन से उपजी विस्थापन की समस्या का चितरन करते हुए सफिया वसिख बीवी के माध्यम से यह भी परोग शुरूप से संकेत किया है कि इसमें भी विभाजन के अनेक स्वरूपों में बटी जनता को मिलाने की अनेक भूमिया हो सकती हैं रक्त संबंध, विज्ञान, साहित्य वकला, इन में से कौन सबसे ताकतवर है और क्यों आपकी राय मान लेजिए आप अपने मित्र के पास विदेश जा रहे हैं या जा रही हैं, आप सावगात के तौर पर भारत की कौन सी चीज ले जाना पसंद करेंगे या पसंद करेंगी और क्यों प्रिष्ट संख्या 149 भाशा की बात प्रेश्ट एक, दिये गए वाक्यों को ध्यान से पढ़िये, क, हमारा वतन तो जी लाहौर ही है, क, क्या सब कानून हुकूमत के ही होते हैं, समाने ता, ही निपात का प्रयोग किसी बात पर बल देने के लिए किया जाता है दिये गए दोनों वाक्यों में ही के प्रयोग से अर्थ में क्या परिवर्तन आया है, स्पष्ट कीजिए ही का प्रयोग करते हुए दोनों तरह के अर्थ वाले पांच-पांच वाक्य बनाईए प्रेश्ट दो दिये गए शब्दों के हिंदी रूप लिखिए मुरौवत, आद्मियत, अदीब, साड़ा, माइने, सरहद, अक्स, लबो लहजा, नफीस प्रेश्ट तीन पंधरा दिन यों गुजरे कि पता ही नहीं चला इस वाक्य को ध्यान से सुनिए और इसी प्रेकार के यों, की, ही से युक्त पांच वाक्य बनाईए स्रिजन के क्षण नमक कहानी को लिखक ने अपने नजरिये से अन्य पुरुष शैली में लिखा है आप सफिया की नजर से उत्तम पुरुष शैली में इस कहानी को अपने शब्दों में कहें इन्हें भी जानें एक, मुहर्रम इसलाम धर्म के अनुसार साल का पहला महीना जिसकी दस्वी तारिख को इमाम हुसेन शहीद हुए दो, सय्यद मुसल्मानों के चौथे खलीफा अली के वन्शजों को सय्यद कहा जाता है इकबाल सारे जहां से अच्छा के गीतकार चार, नजरुल इसलाम, बांगला के एक रांतिकारी कवी पाँच, शमसुल इसलाम, बांगला देश के प्रसिद्ध कवी छे, इस कहानी को पढ़ते हुए, फिल्म, कई रचनाएं, कई गाने आपके जहन में आय होंगे उनकी सूची बनाईए, किनी दो फिल्म और रचना की विशेशता को लिखिए आपकी सुविधा के लिए कुछ नाम दिये जा रहे हैं फिल्मे उन्निसो सहतालिस अर्थ मम्मो ट्रेन टू पाकिस्तान गदर खामोश पानी हिना वीड जारा रचनाएं भीश्म सहानी का उपन्यास तमस कृष्णा सोबती का उपन्यास जिन्दगी नामा मंटो की कहानी टोवा टेक सिंग अम्रता पृतम का उपन्यास पिंजर यश्पाल का उपन्यास जूठा सच मुहन राकेश की कहानी मलबे का मालिक कृष्णु चंदर की कहानी पेशावर एक्सप्रेस साथ सरहद और मजहब के संदर्भ में इसे देखें तू हिंदू बनेगा ना मुसल्मान बनेगा इनसान की ओलाद है इनसान बनेगा मालिक ने हर इनसान को इनसान बनाया हमने उसे हिंदू या मुसल्मान बनाया कुदरत ने तो बक्षी थी हमें एक ही धरती हमने कहीं भारत कहीं इरान बनाया तू तोड़ दे हर बंद वो तूफान बनेगा, इनसान की अौलाद है इनसान बनेगा ये पंक्तियां फिल्म धूल का फूल से ली गई है, इन पंक्तियों के गीतकार थे साहिर लुध्यानवी प्रिष्ट संख्या 140, चब्द चवी, उम्दा, अर्थ अच्छा, नफीस, अर्थ सुरुचिपून, रुखसत, अर्थ विदा, साड़ा, अर्थ हमारा, हिस्से बखरे, अर्थात बटवारा, मुरवत, अर्थात संकोच, अधीब, अर्थात साहित्यकार, लबो लहजा, अर्थात बोल चाल का तरीका, नवाज, अर्थात सम्मानित करना, सौगात, अर्थात भेंट, अजीज, अर्थात प्रिय, बाजी, अर्थात दीदी, दोहर, अर्थात कपडे को दोहरा कर सिली गई चादर या लिहाफ, इसी के साथ, आरो भागदो का पाठ सोलह, यहां समाप्थ हुआ, प्रस्तुती, CIET, NCERT, नई दिल्ली, भारत.